इसलाम वालेकुम, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल नाजरीन, आज हम बात करेंगे अलो वीरा जेल कैसे चहरे की जिल्द के लिए मुफीद है अलो वीरा के पते में मौजूद जेल की एक तह होती है जो 99 फीसद पानी पर मुश्तमिल होती है अलो वीरा जेल में शाय होने वाले एक मजमून के मताबिक इस अलो वीरा जेल में अमीनो इसिड और विटामिन A, C और I पाए जाते है अलोविरा जेल बहुत सी बीमारियों, बालों और जिल्द की हिफाज़त और उनके इलाज में इस्तिमाल होने वाले इंतहाई गुदरती मादों में से एक समझी जाती है अलोविरा जेल जरासीम किश और इंसिदाद सोजिश की खुसूसियात की हामिल होती है इसके अलावा इसमे जिल्द के लिए एहम घिजाई अज़ा भी शामिल होते हैं रोजाना की बन्याद पर चेहरे पर लगाने से ये कील महासों के इलाज में वाज़े तोर पर मुफीद साबित होती है जली हुई जिल्द का इलाज जली हुई जिल्द के इलाज और उसकी बहाली को तेज करने के लिए एलोवेरा जेल में खुसूसी सलाहियत होती है इसे रोजाना कई बार जले हुए मकाम पर लगाने से जखम दुरस्त हो जाता है जिल्द का सूखा पिंदूर करना एलोवेरा जेल आम तोर पर जल्द की तमाम बिमारियों के लिए मौज़ू है लेकिन ये खास तोर पर खुशक जिल्द के लिए बहुत फाइदा मंद है इसका बाकाइदा इस्तेमाल जिल्द को नमी बखशता है और उसका सूखा पिंदूर करता है आँखों के गिर्द सिया हलकों को कम करना एलोवीरा जेल विटामन ई से भरपूर होती है इससे जिल्द पर ठंडा असर पढ़ता है इसलिए आँखों के गिर्द एलोवीरा जेल का इस्तेमाल आँखों की बीमारियों और आन के गिर्द सिया हलकों को दूर करने में मदद देता है इसे रोजाना रात को सोने से पहले आँखों के गिर्द लगाना चाहिए चेहरे के लिए एलो वीरा जेल का इस्तेमाल कैसे करें चेहरे पर एलो वीरा के इस्तेमाल की बहुत सी तरकीबें और मताद्द तरीके हैं जिन में से कुछ ज्यादा मुस्र समझे जाते हैं चिकनाई वाली जल्स से कील महासूं का खात्मा चिकनाई वाली जल्स से कील महासूं के खात्मे के लिए हफते में दो बार रात को सुने से कबल चाय के पौदे के तेल में ऐलो वीरा जेल मिला कर चेहरे पर लगाएं हसास जिल्द को नर्म करना के लेके छोटे से टुकड़े में थोड़ा सा ऐलो वीरा जेल और एक चमच गुलाब का पानी मिक्स करें और आस मास्क को चहरे पर लगाएं इसे इस वक्त तक नधोई जब तक सूखना हो जाएं ये अमल हफता में एक बार क्या जाना चाहिए? खुश्क जिल्द को नर्म बनाएं खुश्क जिल्द को नर्म बनाने के लिए खीरे के टुकड़े को पेस कर इसमें एक चमच सफेद शहद और एक चमच एलो वीरा जेल मिलाकर चहरे पर लगाएं अच्छे नताइज के लिए मतलूबा 15 मिनिट के लिए जिल्द पर लगाएं और उसके बाद पानी से धोलें शुक्रिया